Hi guys, so finally आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़, एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ कि जो फर्स्ट सेमेस्टर के uh, जो भी स्टूडेंट्स थे जिनका रिजल्ट निकल चुका है, या फिर कह सकते हो कि जो भी स्टूडेंट्स अभी सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जामिनेशन दे रहे हैं, उन सभी का जो RECHECK एंड रिवैल्यूएशन प्रोसेस है वो इतने दिन से कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था यूनिवर्सिटी से। सो फाइनली वो नोटिफिकेशन आ चुका है कि आप सभी का जो RECHECK एंड रिवैल्यूएशन का प्रोसेस है वो कल से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो वो प्रोसेस कैसा रहेगा, वो प्रोसेस के लिए क्या-क्या करना चाहिए एंड आपको पेपर को रिवैल्यूएशन में डालना है कि RECHECK में डालना है, कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा, वो सभी चीज़ों को लेके आज के वीडियो में बात करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है तो वीडियो को स्किप मत करना, लास्ट तक देखना। और वीडियो को देखने से पहले अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके वीडियो को एक बार शेयर कर देना, ठीक है। तो पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ मैं। आ, जैसे कि आप सभी को पता है कि यूनिवर्सिटी का जो वेबसाइट है वो थोड़ा मतलब अलग तरीके का यूनिवर्सिटी का वेबसाइट है। मतलब आपको समझना चाहिए पहले कि कैसे मोड ऑफ पेमेंट रहता है, कैसे पेमेंट किया जाता है, कौन से मोड ऑफ पेमेंट करने से आपका पेमेंट फंसता नहीं है। तो इसमें क्या करते हो आप लोग कि आप खुद खुद से मतलब आप पैसा थोड़ा बचाने के लिए, मतलब 10 20 50 रुपये बचाने के लिए आप क्या करते हो कि खुद से कर लेते हो आप, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि पेमेंट फेल हो जाता है, उसके बाद आप लोग हमारे पास आते हो, आके बोलते हो कि भैया ठीक करके दे दो ना, हमारा पेमेंट फेल हो चुका है, तो क्या, क्या हमें वेट करना होगा 72 आवर्स, वो सब प्रॉब्लम आप लोग बताते हो। लेकिन मैं हमेशा बताता हूँ कि आप 10 20 50 रुपये मत बचाओ, आप हमारे पास आ जाओ, हम करके दे देंगे आपका अप्लाई जो भी है, आपका जो भी RECHECK रिवैल्यूएशन का प्रोसेस है जो भी है वो हमारे पास आ जाओ, हम करके दे देंगे, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा कि साइबर कैफे का जो फीस रहता है फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ वो आपको एक्स्ट्रा देना होगा, लेकिन उससे क्या होगा कि आपका जो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो स्मूथली एक ही टाइम में एक ही बार में आपका हो जाएगा, without any risk, without any further delay, ठीक है। तो आप अगर आपका पेपर अगर आपको RECHECK में डालना है या फिर रिवैल्यूएशन में डालना है तो नीचे आपको एक नंबर मिल जाएगा व्हाट्सएप का या फिर Instagram आईडी मिल जाएगा, उन दोनों में से किसी भी जगह पे आप मैसेज करके आप आपका आ, मतलब रिवैल्यूएशन या फिर RECHECK के लिए बता सकते हो, हम करके दे सकते हैं, ठीक है। तो RECHECK एंड रिवैल्यूएशन का जो प्रोसेस है वो कल से स्टार्ट होने वाला है एंड वो चलेगा थर्टी फर्स्ट तक। अभी हम जान लेंगे कि RECHECK एंड रिवैल्यूएशन में से कौन सा प्रोसेस बेटर रहता है, ठीक है। मतलब RECHECK करना है या फिर पेपर को RE-EVALUATION करना है, ठीक है। तो पहले देखते हैं RECHECK को। तो देखिए RECHECK में क्या होता है कि आपका जो पेपर है उसको बस ऊपर ऊपर से देखा जाएगा। मतलब आपने अगर कुछ गलत किया है, मतलब होता है ना कभी कभार मार्किंग में कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, मतलब मार्क कम दे दिया या फिर गिनती में प्रॉब्लम कर लिया टीचर ने, तो अगर आप RECHECK के लिए डालते हो पेपर, पेपर को, तो आपको क्या करना होगा, आपका जो पेपर है उसको सिर्फ और सिर्फ उसका जो काउंटिंग है वो किया जाएगा एंड ऊपर ऊपर से बस देखा जाएगा कि हर एक क्वेश्चन में इक्वल नंबर ऑफ मार्क दिया गया है क्या, मतलब जितना मार्क्स मिलना चाहिए, जितना मार्क्स क्वेश्चन में अलॉटेड है, क्या उतना मार्क दिया गया है कि नहीं दिया गया है, ठीक है। मतलब RECHECK एक तरफ से कह सकते हो कि थोरोली चेकिंग नहीं होता है, बस ऊपर ऊपर से चेकिंग होता है, इतना मतलब डीपली चेकिंग नहीं होता है, ठीक है। ये है आपका RECHECK का प्रोसेस। अगर आपको लगता है कि आपका मार्क्स काउंट करने में कुछ गलती किया होगा टीचर ने, मतलब आपने जो भी मार्क्स मिला है आपको, शायद आपका काउंट करने में कुछ प्रॉब्लम हुआ होगा टीचर का, क्योंकि इतना कम आपको नहीं मिल सकता। या फिर कह सकते हो कि आप ऐसा सोच रहे हो कि आपने जो लिखा है आप बहुत कम लिखे हो आपने, लेकिन थोड़ा बढ़ने का चांस है, मतलब एक दो मार्क बढ़ने का चांस है, ठीक है। एक दो मार्क अगर किसी का बढ़ने का चांस है तब क्या होता है कि शायद उसने जितना लिखा है वो सेटिस्फाइड है मार्क्स से, लेकिन उसको लग रहा है कि थोड़ा काउंटिंग में प्रॉब्लम हो सकता है, एक दो मार्क बढ़ सकता है, ठीक है, तब उसको पेपर को RECHECK के लिए देना है, ठीक है। दूसरा प्रोसेस क्या है, रिवैल्यूएशन। RE-EVALUATION में क्या होता है कि पूरा का पूरा पेपर को फिर से एक बार चेकिंग किया जाता है, ठीक है। तो it is a complete checking process, मतलब इसमें पूरा का पूरा पेपर को फिर से चेक किया जाएगा आपका, मतलब एकदम डीप चेकिंग होगा एंड हर एक आंसर को, हर एक क्वेश्चन को फिर से एक बार चेक किया जाएगा, मार्क फिर से एक बार काउंट किया जाएगा एंड फिर से मतलब आपका जो काउंटिंग है वो करके आपको मार्क्स दे दिया जाएगा। तो इसमें जो मार्क्स बढ़ने का चांस है वो RE-EVALUATION में ज़्यादा है, क्योंकि इधर पे क्या होता है कि वन बाई वन फिर से चेकिंग होता है एंड इधर पे ऑल ओवर कॉपी का जो मार्क्स है वो बढ़ने का चांस ज़्यादा है। अगर RECHECK का बात करते करते हम तो हो सकता है कि किसी एक क्वेश्चन में आ, मतलब टीचर को दिख जाए कि इसमें मार्क्स कम दे दिया तो उसको बढ़ा सकता है। लेकिन RE-EVALUATION में क्या होता है, जैसे कि पूरा का पूरा कॉपी चेकिंग होगा तो उससे क्या होता है कि ओवरऑल मार्क्स जो है वो बढ़ने का चांस ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो मेरे लिए अगर मुझे पूछोगे कि कौन सा मोड बेटर है तो मैं हमेशा कहूँगा कि revaluation is better than recheck, ठीक है। नेक्स्ट, अगर आपको कोई भी पेपर RECHECK के लिए या फिर RE-EVALUATION के लिए डालना है तो आप हमारे नंबर पे मैसेज कर सकते हो। और आई होप आपको पता चल चुका है कि कल से स्टार्ट होने वाला है प्रोसेस, थर्टी फर्स्ट मतलब कल ट्वेंटी सेवन से लेके थर्टी फर्स्ट या फिर एक तारीख तक चलेगा प्रोसेस, ठीक है। पूरा का पूरा प्रोसेस चार पाँच दिन ही चलता है हमेशा। उसके बाद कब तक रिजल्ट निकलेगा वो हम ग्रुप में बता देंगे, उसके लिए नीचे हमारा ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो एक बार लाइक कर देना। Thank you.